एनडीटीवी PRANNOY ROY के ऊपर सेबी ने कलेक्टिवली उनके ऊपर, उनकी वाइफ के ऊपर, होल्डिंग कंपनी के ऊपर 27 करोड़, टोटल अमाउंट ऑफ 27 करोड़ की पेनल्टी लगाई है। क्यों लगाई है? आप जो स्टॉक मार्केट जानते हैं वो समझते हैं कि प्रमोटर्स, मैंने ओनर लेमैन लैंग्वेज में, पर जो कंपनी के प्रमोटर्स होते हैं उनकी ड्यूटी होती है कि शेयर होल्डर्स को वो हर चीज की जानकारी दें। उससे फिर शेयर होल्डर्स अपने डिसीजन ले सकता है। आम आदमी जब स्टॉक मार्केट में या शेयर्स लेता है तो उसका ये राइट होता है एज पर लॉ कि जो भी बड़ी या मटेरियल बात हो जो कंपनी के प्राइस को गिरा सकती है, कंपनी को बर्बाद कर सकती है, कंपनी को आबाद कर सकती है, कंपनी का प्राइस बढ़ा सकती है, तो वो स्टैंडर्ड डिस्क्लोजर्स करने जरूरी होते हैं। पर सेबी ने पाया कि PRANNOY ROY, राधिका रॉय ने दो लोन एग्रीमेंट्स करे आईसीआईसी बैंक के साथ, वीसीपीएल के साथ, रफली अराउंड 350 करोड़ का एक, 50 करोड़ का एक, 400 करोड़ के। और ये जो शेयर होल्डर्स हैं जिनका राइट इन्फ्लुएंस होता है, देखिए आप अगर प्रॉपर्टी लेते हैं कोई, मैं अगर जो शेयर मार्केट ज्यादा नहीं समझते उनको प्रॉपर्टी का एग्जांपल देता हूं। आप कोई प्रॉपर्टी लेते हैं और आप उसके ये नहीं बताते बायर को कि उस पर कोई कमर्शियल डिस्प्यूट चल रहा है या उसका किसी सरकारी एजेंसी से, प्रॉपर्टी टैक्स डिपार्टमेंट से डिस्प्यूट चल रहा है, तो आप गलत करते हैं, वो एक क्रिमिनल क्राइम हो जाता है। स्टॉक मार्केट में कुछ चीजें क्रिमिनल होती हैं, कुछ चीजें सिविल होती हैं। तो ये जो चीज है कि आपने अगर लोन्स लिए और मार्केट को नहीं बताया, और लोन्स में शेयर्स के भी ट्रांसफर के क्लॉजेस थे, अगर डिफॉल्ट हो जाए, नहीं हो जाए तो शेयर्स भी जा सकते हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन शेयर होल्डर को, जो आपका छोटा शेयर लेता है, 5 शेयर लेता है, 10 शेयर लेता है, नॉर्मल मिडिल क्लास आदमी जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करता है, उसका राइट होता है उसको ये मिलने का। तो सेबी ने ये पाया कि ये जो सारी ट्रांजैक्शंस थी ये मटेरियल और प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन थी, मतलब ये मटेरियल थी और ये प्राइस को अफेक्ट करती थी। और जो मिनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं, जैसे मैंने कहा छोटे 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 लाखों ही शेयर होल्डर्स होते हैं किसी भी कंपनी के, वो ट्रेड कर रहे थे बिना इस जानकारी के। तो ये गलत है, इसके लिए पेनल्टी लगी है और पेनल्टी टोटल अमाउंट तोड़ तोड़ के जॉइंटली सेवरली करके 27 करोड़ की लगी है। स्टॉक मार्केट में बहुत ज्यादा, मेरे को अभी भी लगता है इंडिया में उतनी ट्रांसपेरेंसी नहीं है जितनी होनी चाहिए, उतनी लॉज इन्फोर्स नहीं होते जितने होने चाहिए।
मैं इसीलिए कोई भी डिसीजन जो ट्रांसपेरेंसी की तरफ जाता है, जो इन्फोर्स करता है कि प्रमोटर्स को बताना पड़े और शेयर होल्डर से छुपाना ना पड़े, एक अच्छा कदम है। जितना ट्रांसपेरेंट हो शेयर मार्केट उतना अच्छा है, जैसे हर देश में होता है। इनसाइडर ट्रेडिंग का भी एक प्रॉब्लम होती है जहां पे आप अच्छी न्यूज नहीं बताते और अपने स्टॉक्स को खरीद लेते हैं, वो भी एक प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में। सो, ये सेबी का डिसीजन आया है एनडीटीवी के ऊपर और अब देखते हैं आगे क्या होता है, but it's a very substantial decision. सत्ताईस crore is not a small amount जो इस केस में लगाया है सेबी ने PRANNOY ROY और उनकी वाइफ के ऊपर।